हलो बच्च वो लास्त क्लास इवच्छ उसमें मैंने आपको इन अपको इन अपको आपको बारे में थोड़ा बताया था और जिन बचो ने भी दख subscribe ना किया वो चैनल को subscribe भी कर लें तो देखो बचसे चलो start करते हैं क्या क्या resistance क्यों जो resistance term है resistance बैसिक लिधी जो है resistance होता क्या बच्वाइब आप 10th class में भी बढ़ आया हुए physics में हम इसका ज़दा यूज करते हैं जो electric cell आप पढ़ते हैं वहाँ पर तब वहाँ पर जो आप इसको अपलाई करते हैं बट chemistry में इलेक्ट्र chemistry पार्ट यहाँ पर भी आप cell को ही जो है explain करें तो यहाँ पर भी आपको resistance और air resistivity in terms को जानना जरूरी है तो हम explain कर लेते हैं resistance तो देखें when two ends two ends of conductor two ends of conductor applied applied voltage V and I current flow through it in the then the resistance R of the conductor R of the conductor is V by I अब क्या लिखते हैं बच्छो R is equal to V by I ठीक है V हमारा क्या है voltage applied voltage and I हमारा क्या है यापर current unit क्या रहेगी बच्छो इसकी volt आ जाएगी इसकी क्या है इंपी है जिसको हम क्या लिखते हैं बच्छो ओम यानि कि जो resistance होगा उसके अमरे पास unit क्या आती है ओम क्या बहते हैं इसको ओम ठीक है तो देखो इसको नौट कीजी आगे देखते हैं एफेक्टियो एफेक्टिंग एफेक्टियो एफेक्टिंग एंफेक्टिंग आधेक्टिंग आधेक्टिंग इसस्तिंग गाध्या फैक्टियो जो रिटेस्टिंग आथ हैं आपिस्टियोर Special टू ज्श पूशिछलिशन्हक है kan पिए हम इंग दोनों को कैसे लिख सकते हैं प्रपोर्शनली साइन ल बाई ए इस इक्वल टू र इक्वल टू रो ल बाई इस रो इस रेजिस्टिविटी क्या होगी बचुई रेजिस्टिविटी सबस्थाई इढ़ देखो इस इस मैं पॉइं पटा रगा सकते हैं बच्चों क्या如果 कि जो प्रपोषिन दोगी वो क्या होगी प्रपिन प्रप जिअյां परदेख से बतबाएर बच्चों बेचिकनी जो प्रपोर्शनलेटीोन तो इट में 1 by R हमारा क्या होगा अगर हम conductors को सी से denote करने से हैं अगर हम इसके unit देखे, unit of conductors तो 1 by R यानि की 1 by ohm तो यह क्या हो जाएगा पर ohm पर ohm को हम क्या बोलते बचो यह मैंने यह symbol लिखा है पर ohm जो है इसको हम बोलते हैं सी मैन भी बोल सकते हैं तो यानि की जो conductors होगी उसके unit आप पर ohm भी लिख सकते हैं और सी मैन भी हम उसके कर सकते हैं फिस्ट वं इस लेंद भाई पर देखे अ अब देखे मैंने आपको जो नेक्स अजा गड़ाई ड़ा है किसी भी सॉलूशन की अब अब किना ज्यादा कर्ण वहां से फ्लो हो राहाई तो जिब रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो दो घटेगा तो अगर आपको घंडेग तो यह जो प्वाइंट रहेगा इसके भी हाग कर रिजिस्टेंस की युनिट क्या होती है नहीं होती है तो और टो रो निख्वाइगा ओम को जब आप उपने जाएंगे तो ओम इनवर्स हो जाएगा ओम इनवर्स को मैं बोलते हैं ठीक है तो देखते हैं तो देखो आपनी लिख्वा आज इक्वल टू रेजिस्टिविटी रो एल भाई ए रो हमारे पास क्या रहेगी रेजिस्टिविटी आप बताएके बुत्चो ओच्वा नेटियर ओप मैट्रियर नेटियर ओप मैट्रियरत ठीक है तो देखिए जो नेटियर ओप मैट्रियरल यादि कि हम इसको ऐस़ी तो लिख सकते हैं वरन भाई रो इसी त्ट KP लिख सकते हैं इस फॉर्मूला को रियर्रेंज करके तो जो 1YR होगा वो क्या होगा वच्छो 1YR is equal to conductors into LYA हो सकता है अगर आप यहां से जो आप क्या करें resistivity की अगर unit हम calculate करना चाहें यह मैंने आपको बता है conductors के टाम ले ठीक है बच्छो कि हम जो है conductors को resistivity का calculation यहां से बना सकते हैं वो देख सकते हैं आप यहां से तो अब देखिए आप जो resistivity unit of resistivity unit of resistivity कैसे देखेंगे आप क्या कीजिए रो is equal to R into EYL हो जाएगी EYL होगा अगर आप इनको inverse में ना ले जाना चाहे है रो को और R को तो आपका जो है A by L जो है वो आपका L by जो A था वो inverse होकर EYL में करवर हो जाएगा तो जो unit रहेगी हो क्या हुई ओं इंटू ए रिया की क्या होती है cm स्केर अपन में cm यान ही कितनी हो जाएगी रो cm प्लियर बच्वों यह हमारी किसकी unit रहेगी रेजस्टिविटी की next is specific specific conductance conductance first point to event में रुखे बच्वों यह जो प्रोपरटी है specific conductance that is intrinsic property आपनी जो है वहाँ पढ़ा होगा thermodynamics में 11th class में intrinsic और extrinsic property दो प्रोपरटी आपनी महाँ पढ़ी थी तो यह जो प्रोपरटी रहेगी specific conductance वह हमारी क्या रहेगी intrinsic property रहेगी यह क्या हुगा reciprocal of reciprocal of resistance resistance it is denoted by it is denoted by kappa kappa its symbol will be like this okay बच्चे तो देखिए हम क्या लिख रहे थे 1 by rho is equal to 1 by r into l by a हमने यह लिखा था 1 by r तो हमारा conductance रहेगा 1 by rho देखिए 1 by rho जो रहेगा that is kappa that is specific conductivity is equal to c into l by a clear है बच्चो यानि किये क्या हुआ conductance रहे या आप इसको adjectives भी लिख सकते kappa is equal to 1 by r into l y a यह भी हम इसको लिख सकते हैं clear हो तो देखिए unit of kappa unit of specific conductance or kappa unit of kappa will be equal to क्या होगा बच्चो 1 by ohm into centimeter upon centimeter scale एक से cancel होगा per ohm per centimeter यह unit रहेगी है हमारी किसकी specific conductance की clear है बच्चो इसको not किजी आगे देखिए how can you define specific conductance you can write here conductance conductance due to electrolyte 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 any concentration any concentration okay due to electrolyte any concentration present in one centimeter cube volume क्यानी किसे से देखिए आपने जो है यह area आपने लिया यह space आपने जो लिया है two electrodes जो है आपने लिया है one यह जो है यह दो आप electrode ले ले सकते हैं इदर और इदर यह दो आप clear के लिजी for example यह भी one centimeter यह भी one centimeter और यह भी one centimeter one centimeter cube के अंदर fix कर दिया बच्चो आपके one centimeter cube के अंदर किसी भी concentration का जो electrolyte लेते हैं उसके वज़ेसे जो conductance होगी that will be specific conductance specific word यह भी क्यों जोडा लें क्योंकि यहां पे constant term देगी आपको one centimeter cube volume यानि कि यहां पे जो volume है fix रहेगा आपको one centimeter cube volume के अंदर कोई भी electrolyte यहां पे डाल सकते हैं उसके वज़ेसे जितनी भी conductance यहां पे flow होगी वह हमारी क्या रहेगी specific conductance यानि कि यह दो two electrodes आप यहां पे जरूर लेंगे बच्छों अभी आगे आपको पता लगेगा बिना voltage apply solution dissociate नहीं होगा और वहां से जो आपका electrical flow नहीं कर पाएगा ठीकर यहां पे one centimeter cube apartment में आपको solution डालना है जितना भी आएगो चाहे किसी भी concentration का हो तो उस ताइम पे इतनी भी conductance वहां से release होगी that will be specific conductance अब अब अगर हम क्या करें increase if if we increase if we increase dilution dilution यानि कि आपने जो भी यहां पे एक्टोलाइट यूज किया है उसके अंदर आप जो dilute कर दे उसको यानिक उसको के अंदर जो है आप और वोटर की quantity अगर देते हैं ठीक आप आप यहां के चलिए तो जब आप इसका dilution बढ़ाएंगे तो जो dilution बढ़ा रहे हैं तो इसके amount कम हो जाएगी dilution बढ़ने से जो आइंस में dissociate होने वाले है उनके quantity कम हो जाएगी क्योंकि जो space इसके पास इतना only one centimeter cube है आपको जितना भी electrolyte डालना है one centimeter cube के अंदर तो देखो बच्चो जब तक आपका पासितना खेंपें 116 सेंटीमीटर qube में जितना भी electrolyte रहेगा वो डीसोशेट होता रहेगा अनके कम कर दी एक आजो आपके कम होती जाएगी कम होती जाएगी आइंस कम होती जाएगी आइन्स कम होंगे तो पुर्टेंस के आप जाएगी डिक्रीज हो जाएगी समझ आया इसको इससे डिनोट करेंगे आप जो कपपा से डिनोट करेंगे अगर इसकी अप देखवी पर यूनिट और देख लेके हैं कपा की अभी मने आपको नास्क में बताई थी क्या हो जाएगा वन बाइ आप इसकी यूनिट की थी आपने क्या होगी पर ओं क्या होगी पर सेल्ट यूनिट आपको धिहान रखनी है बज्चों कि जो स्पेसिफिक कि अभी में उसकी ऐन्यूनित क्या रही तिए अब देख लेकते हैं Equivalent Conductivity next one is Equivalent Conductance तो देखो भूचों जो Equivalent Conductance रहेगा उसको हम Lambda Equi इससे है टीनौत करेंगे इसको इसको हम बाने पास यह रहेगा Lambda Equivalent ठीक है तो इसको हम Define कैसे करेंगे conductance, conductance, due to 1 gram electrolyte, electrolyte, dissolve in, dissolve in any amount of water, any amount, any amount of water, placed in between, placed in between, electrode, apart 1 cm, apart 1 cm. यहनिके आपको के अधर ना बच्चो, according to this definition, आपको 2 electrodes ले लेने हैं बच्चो, यह आपने इस टाइप से 2 electrodes लिये हैं, ठीक है, इनके बीच का जो distance रहेगा, वो 1 cm distance होना चाहिए, 1 cm distance होना चाहिए, ठीक है, आप कितनी भी amount जो है, water की ले सकते हैं, जो आपको इन 2 electrodes के बीच म रखने हों की, ठीक है, एक electrode आपका यह है, जो आप लेट भी बहुत देते हैं बच्चो इनको, यहां पे आपको प्तना solution रखना होगा, जो आप electrolyte 1 gram ले रही हैं, तो देखें, इनके बीच को जो distance होगा, वो 1 cm कर रहेगा, दोनों electrodes के बीचे, यहां पे आप 1 gram electrolyte किसी भी amount of water के अंदर dissolve कर सकते हैं, और देखें, यहां पे condition नहीं है, कि आपको 1 cm cube volume ही लेना, नहीं, यहां पे कोई condition ही है, आप कितना भी volume jar water का यूज कर सकते हैं, यहां पे जिसके अंदर हम अपने क्या कर सकते हैं, इसको dissolve कर सकते हैं, यहां कि जो हमने electrolyte लेना है 1 gram, वो हम 1 cm अप के अंदर जब रखेंगे, तो कितनी भी quantity water के लिए उज कर सकते हैं, अब देखो, अगर हम यहां पे dilution increase कर देते हैं, बच्चो किसमें, इक्वेलेन कंडर्टेंस में, dilution अगर हम increase करते हैं, तो क्या होगा बच्चो, यहां पे हमारी पास quantity fix नहीं है, ऐसा नहीं है, कि अगर तो अगर वोटर की कॉंटिटी एड़ करना है, तो एसा यहां की condition नहीं है, आपको वोटर की कितनी भी amount ले सकते हैं, कितनी भी amount में आपको 1 ग्रेम लेक्टोलाइड डिजोल करना है, बच्चो, सरफ कंडिशन क्या है, कि दोने लेक्टोंस के वीच्चो के वीच्चो के वी काहिए बच्चो के करने हैं, देखो जब आप यहां पर डिजोंस के बड़ाएंगे, तो जो जो इल्यक्तो राइट है, आगर डिजोन रेंडम्ली डिस्ट्रिगूट रहे हैं, तो क्या होगा, उनका मोशन फास्ट होगा, जो तो इनको अपक्श होगा, क्यों कि जो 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 यहांद कि आपको क्या होगी अब अब इंट्रेक्शन अब डिक्रीज होगी तो इस केस में आप डाइलुशन इंक्रीज करते हैं तो क्या होगी इंग्रीज कुछ होगी आपको स्पेसिफिक कंड़क्ट हैं सबस्च आपने वन सेंटीमेटर की वोल्यूम फिक्स किया था उसे के अंदर जा आपको अपनी क्वांटिटीटी फिल कर रही थी अब अगर आपको से अलेक्टरोलाइट को कम दर रहे तो आइन्स तो एक्रमेटिक लिख होगे खंड़क्टाइश तो बटेगी यहां पर आपकी कंडेशन नहीं है कि आपको वन सेंटीमेटर की वोल्यूम भी लेना है यहां पर आपकी सिर्फ एक कंडेशन रहें कि वन सेंट वो फास्ने फोल्यूम की तरफ मूँ करेंगी केटाइन जो है नेगर्टिव लग्टरोड की तरफ और आइन जो है पोजिटीव लेक्टरोड की तरफ ऐसे मूँ करेंगी जिससे हमारी कंड़क्टाइश के अभी भी बड़ ही तो चल्लू देखते हुए अगर हम उसे विभ स्पेसिफिक कंड़िप्लाइड वोल्यूम क्यों किया एक तो पॉइंट आप यह समझ लीजिए जब आप डाइलूशन बढ़ाते जा रहे हैं तो क्या होगा एक पॉइंट ऐसा आएगा जब आपकी कंड़िप्टेंस जो होगी ना कंड़िप्टेंस जो आप जहां से भी क्यों कि यहां जो कि जितने भी आयंस से वह तोटली हो छुआ है आयन दिससुआइशन जो प्रॉप जो हमारे डिसोष्येट हो चुगे जिद्ने भी आपका यह अपका बात राइट था हो आइन समें दिसोष्येट हो चुगा यानिकि ए अब और इलैक्टेंस जो हैं आपक अब यहां पे specific conductance का पूरूला क्या है कप्पा है इंटू में वी अब दीखो जो यह volume जो है यह volume अगर आप 1 कर दें जैसे आपने volume जो लिया कितना लिया वन cm3 लिया तो अगर आपने 1 cm3 ही volume ले लिया तो कुम सी condition बन दें specific conductance की specific conductivity जो अभी हमने पड़ी है उसकी condition मनीन है तो उस टाइम पे जो equivalent conductivity होगी और specific conductivity होगी वो दोनों क्या हो जाएगी because हो जाएगी बट देखो question क्या है कि हमने जो है equivalent conduction के लिए कुछी की condition ही रखी है volume की तो यहां पे आपका 1 cm की बढ़ना होने की बजाएगी नहीं 2 भी होसकता है 3 भी होसकता है यानि यह जो आपका हो दरीन, यह चेंज हो सकता है यहांपे, क्योंके कोई कंडिशन यह रख राखी किसके लिए? ख्योंकिन कंडिशन के हैं तो उसके लिए आपको जो स्पेसिफिक कंडिपस है उसको वह जो से उसे मर्दीप्लाई करना पड़े जिससे आपका equivalent conductance आएगा, समझ में है बच्छो, अब देखो, हम इसमे equivalent conductance में gram equivalent की बात कर रहे हैं बच्छो, आपने अभी क्या बुलाते है, one gram, one gram आप वोटर के अंदर डिंजोल करें, तो gram का जो relation है, वो किसके साथ है, normality के साथ, हम यह से देखना, volume को modify करेंगे, normality क्या होती है, gram equivalent, gram equivalent absolute होती है, divided by volume into 1000, कुछ ऐसा जो है formula होता है, किसका normality का, हम volume को इदर लेकर आएगे, तो देखो, वोल्यूम की value चाहिए, volume is equal to क्या होगा, gram equivalent, gram equivalent by, यहाँ पर क्या जाएगी, normality, क्या हैगी बच्छो, normality आएगी into 1000, अब अगर आप grand ही बन ले रहे हैं, हमने क्या है, gram is equal to 1 लिया बच्छो, तो इस case में क्या रहेगा, gram is equal to 1 में, यहाँ पे 1 by normality into में क्या आएगा, normality into 1000, यानि कि जो formula बनेगा, वो क्या बनेगा, volume is equal to 1000 upon normality, understand, यह relation बन गया, तो हम इस relation को कहाँ पूट कर सकते हैं, अपने इस formula में, यानि कि जो lambda इक भी valid होगा, वो किसके इपर उचाएगा, कपा into 1000 upon normality, finally हमारे यह formula रहेगा, किसका equivalent conductance का, यह रहेगा, यह रहेगा, तो देखो, यह आपको जान रहना चेलिए, यह बना formula, equivalent conductance is equal to specific conductance multiplied by 1000 upon normality, यह formula कहाँ से आने, सर्फ value जो है, वो calculate करके, वहाँ पे value पूट की है, ठीक है, जिसको note कीजे, आजी, आजी, molar conductance होटे की लगते है, next topic is, molar conductance, molar conductance, तो देखो जो, जो molar conductance होगा, molar, वहाँ पे equivalent, equivalent से क्या निकला था, gram equivalent, molar यहाँ से निकलेगा, बोल गर, ठीक है, तो इसको क्या लग सकते है, conductance, conductance, due to, due to, one mole of, one mole of electrolyte, electrolyte, dissol in, electrolyte, dissol in, conductance due to one mole of electrolyte, dissol in, any amount of, any amount of, water, any amount of, water, placed in between, placed in between, placed in between, in between, two electrode, two electrode, apart, one centimeter, same है बच्चो, वहाँ पे आपने वन ग्रेम लिया था, यहाँ पे वन मोल आएगा, ठीक है, तो देखो, if we increase dilution, if we increase dilution, तो same thing रहेगी, हमने यहाँ पे volume के कोई condition रखी नहीं, सिर्फ आपकोई लप्रोड के बीच में कितना space रखना है, one centimeter अपाए, तो जो मोल आप यहाँ भी dilution बढ़ाएंगे, तो जो मोल्स का dissociation है, वो जादा होगा, क्यों, क्योंकि dilution बढ़ गया, जो अंदर के intermolecular forces से हो क्या होगे, decrease होगे, तो if we increase dilution, conductance, conductance, will be increase, Mr.Spran, here we denote by lambda M molar conductance, ठीक है, molar conductance को हम lambda M से denote करेंगे, इसका जो formula रहेगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, बच्छो यहाँ पे, volume, वहीं आए, ठीक है, वहीं आएगा, बट यहाँ पे जो है, अब देखें, हम वोल्यम को जब एक्स्प्लेइन करेंगे, वो थोड़ा चेंज होगा, grand equivalent के लिए वनी normality यूज़ क्या था, पर mole के लिए हम molarity यूज़ करेंगे, ठीक है, molarity, molarity क्या था, number of moles of solid, number of moles of solid, divided by यहाँ पे क्या था, volume of solution into thousand, यह formula था, हम volume को इदर लेके आएगे, same thing, volume को इदर लेके आए, आप यहाँ नंबर of moles by molarity into thousand, 1000, जब आपने number of moles को बन किया, तो 1000 upon molarity रह जाएगा, यहाँ से, number of moles अगर आप बन कर देते, 1000 upon molarity रहेगा, यहाँ पुट कर देते, तो, lambda M, molar conductivity is equal to, कपा into 1000 upon molarity, यह रहे, यह रहे बच्चो, तो यह जो तीनों टम है, क्या specific conductance, equivalent conductance, and molar connect है, that's very important part of our electrochemistry, यह आपको जो है, समझ में आजाने चाहिए, बच्चो, अगर फिर भी आपको कोई problem है, आप comment section में बदा सकते है, तो आज की क्लास में बच्चो, यह यह निग कापी करेंगे, नेक्स क्लास में, बच्चो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, जो अगर आपको पसंद नहीं आ रहे हैं वीडियो, तो बच्चो प्लीज कमें बच्चो में मुझे अपनी problems बताएं, क्या आपको क्या नहीं मिल पा रहा हैं, ठीक है, तो आज की क्लास में इतना है बच्चो, चैनल जिन मुझे ने अपक सब्सक्राइब नहीं किया हो, चै धन्न मैं आपक सब्सक्राइब ो आपक पार में मंहीं किया है, चैनल जिन मुझे सर वीना नहना हो, चैनल जिन मुझे सर कि एम उह आपको है, चैनल चैनल पाराधि़ हैं, जिन सक्षक्तराइब घाँर, अभवचे सब्सक्तराण बच्चो, चैनल लuchtशशङी कि Detर ड intim आप